हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुरेखा सिंह। बच्चों, आपने अपने पाठ्य पुस्तक से भिखारिन नामक पाठ के पिछले दो वीडियो आपने देखा ही होगा। पिछले दो वीडियो में हमने यह देखा था कि एक अंधी भिखारिन प्रतिदिन मंदिर के दरवाजे पर भिक्षा मांगने के लिए खड़ी हो जाया करती थी और उस उस अंधी भिखारिन का एक पुत्र होता है, दत्तक पुत्र, जिसे वह जिसे उसने कहीं से पाया था और उसे वह पाल रही थी। उस पुत्र की तबीयत जो है वह अचानक बहुत अधिक ख़राब हो जाती है, जिस कारण उसके इलाज के लिए वह भिखारिन जो है एक सेठ के पास जाती है, क्योंकि उस सेठ के पास उसने अपने पैसे जमा करवा रखे थे और वह पैसा लेने उस सेठ के पास जाती है। जहाँ पर जब वह सेठ के पास जाती है तो वहाँ पर सेठ द्वारा साफ मना कर दिया जाता है कि उसके पास उसका कोई भी पैसा जमा नहीं है और वह देने से इनकार कर देते हैं। इस पर निराश होकर भिखारिन जो है वो अपने पुत्र को गोद में उठाकर उस सेठ के दरवाजे पर जाकर बैठ जाती है, जहाँ पर नौकरों द्वारा बहुत भगाए जाने पर भी वह वहाँ से टस से मस नहीं होती। और अंत में जब सेठ जी जो हैं बाहर निकलकर जब अपने घर से आते हैं और उस अंधी भिखारिन के गोद में उस उस बालक को देखते हैं तो उस बालक की जांघ पर एक चिन्ह देखकर वो उसे पहचान जाते हैं कि यह तो उनका खोया हुआ पुत्र मोहन है। और वह उस भिखारिन की गोद से उस पुत्र अपने उस बालक को अपने पुत्र को खींच कर लेकर मकान के अंदर चले जाते हैं। यहाँ तक हमने पिछले दो वीडियो में पढ़ा था। उसके आगे की कहानी अब हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। अध्ययन हम यहाँ से प्रारंभ करेंगे। अंधी खड़ी हो गई और चिल्लाने लगी, मेरे बच्चे को न ले जाओ, मेरे रुपए तो हजम कर गए, अब क्या मेरा बच्चा भी मुझसे छीनोगे? जब सेठ जी जो है वो अंधी भिखारिन के बालक को उसकी गोद से छीन कर मकान के अंदर लेकर चले जाते हैं तो वह अंधी भिखारन जो है वो रोने लगती है और चिल्लाने रोते हुए कहती है कि मेरे बच्चे को मुझसे मत छीनो, मेरे पैसे तो तुमने छीन ही लिए, रुपए तो मैं तुमने मेरे खा ही लिए, हजम ही कर गए, अब क्या मेरा बच्चा भी मुझसे छीन लोगे? सेठ जी बहुत चिंतित हुए और बोले, बच्चा मेरा है, यही एक बच्चा है, सात वर्ष पूर्व कहीं खो गया था, अब मिला है, अब इसको नहीं जाने दूंगा और लाख यत्न करके भी इसके प्राण बचाऊंगा। अंधी भिखारिन की बात सुनकर सेठ जी जो है वो कहते हैं कि यह बच्चा तो मेरा है और यह बच्चा सात वर्ष पूर्व कहीं खो गया था, बड़ी कोस बड़ी मुश्किलों से मिला है, अब इसे नहीं जाने दूंगा। और लाख यत्न, यत्न का अर्थ होता है कोशिश, लाख कोशिश करके भी इसके प्राण बचाऊंगा।
अंधी ने ज़ोर का ठहाका लगाया, तुम्हारा बच्चा है इसलिए लाख यत्न करके भी उसे बचाओगे? मेरा होता तो उसे मर जाने देते। क्यों? यह भी कोई न्याय है? इतने दिनों तक खून पसीना करके एक करके उसको पाला है, मैं उसको अपने हाथ से नहीं जाने दूँगी। अंधी भिख, अंधी भिखारन जो होती है वो सेठ जी की बात सुनकर ज़ोर से हंसती है। ठहाका लगाना का अर्थ होता है ज़ोर से हंसना। ठहाका लगाकर हंसती है, ज़ोर से हंसती है और कहती है कि तुम्हारा बच्चा है इसलिए तुम उसे बहुत लाख कोशिश करोगे और उसे बचाओगे, और मेरा होता तो मर जाने देते। ये कोई न्याय है? ये कोई न्याय की बात है? मैंने इतने दिनों तक उसको पा, पाला है, खून पसीना एक करके, अर्थात बहुत मेहनत करके, एक मुहावरा है खून पसीना एक करने जो है उसको कहते हैं बहुत अधिक परिश्रम करना, बहुत मेहनत करना। तो वो कहती है कि मैंने उसे बहुत परिश्रम से उसको पाला है, मैं अपने बच्चे को अपने हाथ से नहीं जाने दूंगी। सेठ जी की अजीब दशा थी, कुछ करते धरते नहीं बनता था। कुछ देर वहीं मौन खड़े रहे, फिर मकान के अंदर चले गए। अंधी कुछ समय तक खड़ी रोती रही, फिर वह भी अपनी झोपड़ी की ओर चल दी। सेठ जी जो है अंधी भिखारिन की बात सुनकर समझ में नहीं आते, उनको उनको ये बात समझ में नहीं आता कि उसे क्या जवाब दें, उससे क्या कहें। कुछ कहने ना कुछ करते बनता था, ना कुछ कहते बनता था। चुपचाप मौन, वहीं पर मौन अर्थात चुपचाप खड़े रहते हैं और थोड़ी देर बाद मकान के अंदर चले जाते हैं। जब मकान के अंदर चले जाते हैं तो अंधी बेचारी भिखारिन जो है वो थोड़ी देर वहाँ पे खड़ी होकर रोती रहती है, फिर वो भी अपनी झोपड़ी में चली जाती, झोपड़ी की ओर चली जाती है। आगे दूसरे दिन प्रातःकाल प्रभु की कृपा हुई या दवा ने अपना जादू का सा प्रभाव दिखाया कि मोहन का ज्वर उतर गया। तो होश आने पर उसने आंखें खोली तो सर्वप्रथम शब्द उसकी जबान से निकला, माँ। चारों ओर अपरिचित शक्लें देखकर उसने अपने नेत्र फिर बंद कर लिए। उस समय से उसका ज्वर फिर अधिक होना आरंभ हो गया। माँ माँ की रट लगी हुई थी। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। सेठ जी के हाथ पांव फूल गए, चारों ओर अंधेरा दिखाई पड़ने लगा। दूसरे दिन प्रातःकाल, दूसरे दिन सवेरे, इसे हम भगवान की कृपा कहें या डॉक्टरों की दवा का प्रभाव, दोनों में से जो भी हो, मोहन का ज्वर जो है उतर गया। मोहन का ज्वर, ज्वर का था बुखार उतर जाता है। होश जैसे ही आती है, आ, आने पर वो अपने आंखें खोलता है तो सबसे पहले उसकी शब्द से, उसकी जबान से एक ही शब्द निकलता है, माँ। आंखें खोलकर जब वो अपने चारों ओर देखता है तो वहाँ चारों तरफ उसके अपरिचित शक्लें दिखाई देती हैं। उसे अपनी माँ का चेहरा दिखाई नहीं देता और मोहन डर के मारे फिर अपने नेत्र बंद कर लेता है।
और जब वह नेत्र बंद कर लेता है और अपने आसपास अपरिचित लोगों को देखकर अपनी माँ को अपने पास न पाकर उसका ज्वर, उसका बुखार फिर अधिक होना आरंभ हो जाता है। माँ माँ अपनी बेहोशी में भी वह माँ माँ की रट लगाए रहता है। डॉक्टरों ने सेठ जी को जवाब दे दिया कि अब हम कुछ नहीं कर सकते। सेठ जी के हाथ पांव फूल गए। सेठ जी के हाथ पांव फूलना का अर्थ होता है, ये भी एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है डरना, बहुत अधिक डर जाना। जब जब डॉक्टरों ने जवाब दे दिया तो सेठ जी बहुत अधिक डर गए। उन्हें चारों ओर अंधेरा दिखाई पड़ने लगा, कोई भी आशा उन्हें नज़र नहीं आ रही थी। क्या करूं, एक ही बच्चा है, इतने दिनों बाद मिला भी तो मृत्यु उसको अपने चंगुल में दबा रही है, कैसे इसे बचाऊं। अब सेठ जी जो हैं, समझ में नहीं आता कि क्या करूं, एक पुत्र, एकमात्र पुत्र, वो भी इतने दिनों बाद मिला और उस मिला भी तो ऐसे कि मृत्यु उसे अपने चंगुल में दबा रही है, अर्थात वो इतना अधिक बीमार है कि उसे कभी भी मृत्यु उसकी हो सकती है। अब सेठ जी के मन में केवल एक ही बात आती कि इसे क्या करूं, कैसे इसे बचाऊं। सहसा उनको अंधी का ध्यान आया। अचानक उन्हें उस अंधी भिखारन का ध्यान आता है। पत्नी को बाहर भेजा कि देखो कहीं अभी वह अब तक द्वार पर न बैठी हो। पत्नी को भेजते हैं कि जाकर देखो तो अंधी भिखारन कहीं अभी तक द्वार पर तो नहीं है, परंतु वह यहाँ कहाँ। सेठ जी ने घोड़ा गाड़ी तैयार कराई और बस्ती से बाहर उसकी झोपड़ी पर पहुँचे। झोपड़ी बिना द्वार के थी। अंदर गए, देखा कि अंधी एक फटे पुराने टाट पर पड़ी है और उसके नेत्रों से अश्रुधारा बह रही है। सेठ जी ने धीरे से उसको हिलाया। उसका शरीर भी अग्नि की भांति तप रहा था। जब अपनी पत्नी को सेठ जी बाहर भेजते हैं कि जाकर देखो कि कहीं भिखारन द्वार पर तो नहीं है, तो जो जा वहाँ पर अंधी भिखारन जो है वहाँ पर नहीं होती। सेठ जी तुरंत अपनी घोड़ा गाड़ी तैयार कराते हैं और बस्ती से बाहर जो अंधी भिखारन की जो झोपड़ी थी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। झोपड़ी पर कोई द्वार तो था नहीं, बिना द्वार की झोपड़ी थी। सीधा अंदर जाते हैं। अंदर जाकर देखते हैं कि एक फटे पुराने टाट पर, एक फटे पुराने बोरे पर जो है झोप वो भिखारिन जो है वो बेसुध सी पड़ी हुई है और उसकी आंखों से अश्रुधारा अश्रुधारा आंसू की धारा बह रही है। सेठ जी ने उसको धीरे से हिलाया। उसका पूरा शरीर अग्नि की भांति तप रहा था। सेठ जी ने कहा, बुढ़िया, तेरा बच्चा मर रहा है, डॉक्टर निराश हो गए हैं, रह रहकर वह तुझे पुकारता है, अब तू ही उसके प्राण बचा सकती है। चल और मेरे नहीं नहीं अपने बच्चे की जान बचा ले। अंधी ने उत्तर दिया, मरता है तो मरने दो, मैं भी मर रही हूँ। हम दोनों स्वर्ग लोक में फिर माँ बेटे की तरह मिल जाएंगे। इस लोक में सुख नहीं है।
जब सेठ जी अंधे अंधे भिखारन के झोपड़ी में जाते हैं, उसको हिलाकर जगाते हैं और कहते हैं कि बुढ़िया उठ, चल तेरा बच्चा जो है मर रहा है, डॉक्टर जवाब दे दिए हैं, कोई भी उसे नहीं नहीं बचा बचा पा रहा है, वो तेरा बच्चा जो है तुझे पुकार रहा है, तू चल, अब तू ही उसके प्राण बचा सकती है। सेठ जी जो है उसके अंधी भिखारन की जो ममता है उसको जगाते हुए कहते हैं, अब उनके पास तो कोई चारा बचा नहीं रहता तो वो सीधा बुढ़िया से ही मदद की उम्मीद मदद की भीख मांगने लगते हैं। अंधी जो भिखारन होती है, बहुत अधिक सेठ जी के व्यवहार से बहुत अधिक दुखी हो गई होती है और कहती है कि मरता है तो मरने दो। और कहती है कि अगर मर रहा है मेरा पुत्र तो मरने दो, हम दोनों माँ बेटे फिर मरने के बाद स्वर्ग लोक में मिलेंगे, क्योंकि इस दुनिया में लोक का था अर्थ होता है दुनिया, इस दुनिया में तो सुख नहीं है, मेरा बच्चा वहाँ सुख में रहेगा, मैं वहाँ सुचारू रूप से, मैं वहाँ उसकी सुचारू रूप से सेवा शुश्रूषा करूँगी। सेठ जी जब बुढ़िया, सेठ जी के बार बार कहने पर जो है बुढ़िया तैयार नहीं होती तो सेठ जी जो है रो दिए, सेठ जी रो दिए। आज तक उन्होंने किसी के सामने सिर न झुकाया था, किंतु इस समय अंधी के पाँव पर गिर पड़े और रो रो कर बोले, ममता की लाज रख लो, आखिर तुम भी उसकी माँ हो, चलो तुम्हारे चलने से वह बच जाएगा। सेठ जी के लाख मनाने पर जब अंधी तैयार नहीं होती, सेठ जी रो पड़ते हैं और रोते हुए वो अंधी के पाँव पर गिर जा, गिर जाते हैं। वे सेठ जी जो आज तक किसी के सामने अपना सिर नहीं जिन्होंने झुकाया था, वो आज अंधी के पाँव पर गिर कर रो रहे थे और रो रो कर कह रहे थे कि ममता की लाज रख लो, तुम भी तो आखिर उसकी माँ हो, चलो तुम्हारे चलने से वह बच जाएगा। ममता शब्द ने अंधी को विकल कर दिया। उसने तुरंत कहा, अच्छा चलो। जैसे ही सेठ जी अंधी भिखारन को ममता शब्द का, ममता का, माँ की ममता शब्द का वास्ता देते हैं या उससे कहते हैं, वह ममता शब्द जो है वह अंधी को विकल कर देता है। विकल का अर्थ होता है व्याकुल, बेचैन कर देता है और वह तुरंत कहती है कि अच्छा चलो। सेठ जी सहारा देकर उसे बाहर लाए और घोड़ा गाड़ी पर बिठा दिया। गाड़ी घर की ओर दौड़ने लगी। उस समय सेठ और अंधी भिखारन दोनों की एक ही दशा थी। दोनों की ही यही इच्छा थी कि शीघ्र से शीघ्र अपने बच्चे के पास पहुँच जाएँ। सेठ जी उसको अंधी भिखारन को उठाते हैं और तुरंत सहारा देकर घोड़ा गाड़ी पर बिठाते हैं और गाड़ी जो है वो घर की ओर दौड़ पड़ती है। सेठ <clears throat> उस समय सेठ जी और अंधी भिखारन, जो सेठ जी जो इतने पैसे वाले थे और अंधी भिखारन जिसके पास कुछ नहीं था, लेकिन दोनों की एक ही इच्छा थी और दोनों की एक ही स्थिति थी। दोनों यही चाहते थे कि वो तुरंत से तुरंत, जल्दी से जल्दी अपने बच्चे के पास पहुँच जाएं।
कोठी आ गई। सेठ जी ने सहारा देकर अंधी को उतारा और अंदर ले जाकर मोहन की चारपाई के समीप उसको खड़ा कर दिया। उसने टटोल कर मोहन के माथे पर हाथ फेरा। मोहन पहचान गया कि यह उसकी माँ का हाथ है। उसने तुरंत नेत्र खोल दिए और उसे समीप खड़े हुए देखकर कहा, माँ, तुम आ गई? कोठी जैसे ही आया, सेठ जी की कोठी आती है, सेठ जी तुरंत अंधी को सहारा देकर उतारते हैं और अंदर ले जाकर मोहन की चारपाई चारपाई खाट, जिस जो बिस्तर सोने वाला का होता है, उसको कहते हैं चारपाई चारपाई के समीप उसको ले जाकर अंधी भिखारन को सहारा देकर खड़ा कर देते हैं। अंधी भिखारन जो है वो टटोल कर देख तो सकती नहीं थी, उसने इधर उधर हाथों से अपने स्पर्श किया और मोहन के माथे पर हाथ फेरा। मोहन पहचान गया कि यह माँ, यह हाथ जो है उसकी माँ का है। उसने तुरंत अपने आँख खोल दिए और पास खड़े उसे देखकर, अपनी माँ को पास खड़े देखकर कहता है, माँ, तुम आ गई। अंधी ने स्नेह भरे हुए स्वर में उत्तर दिया, हाँ बेटा, तुम्हें छोड़कर कहाँ जा सकती हूँ। अंधी भिखारिन मोहन के सिरहाने बैठ गई और उस, उसने उसका सिर अपनी गोद में रख लिया। मोहन को बहुत सुख अनुभव हुआ और वह उसी की गोद में सो गया। अंधी जो है, जब उस, मोहन जो है आँखें खोलता है और अपनी माँ को पहचान जाता है, उसके बाद वह बड़े ही स्नेह से उत्तर देती है कि हाँ बेटा, मैं आ गई, मैं तुम्हें छोड़कर कहाँ जा सकती हूँ। और उसने जो है उसके सिरहाने बैठ जाती है, उसके सिर के पास बैठ जाती है और मोहन जो है, मोहन की गोद को उठाकर अपने सर पर, सॉरी, मोहन का सिर उठाकर अपनी गोद में रख लेती है। मोहन को इतने अधिक सुख सुविधा और इतने अधिक सुख सुख के सुविधाओं के बाद भी जो सुख का अनुभव नहीं हो रहा था, जो सुख उसे नहीं मिल पा रहा था, वह सुख केवल उसे अपनी माँ की गोद में जाते ही अनुभव हुआ और वह अपनी माँ की गोद में सो गया। दूसरे दिन से मोहन की दशा अच्छी होने लगी और दस पंद्रह दिनों में वह बिल्कुल स्वस्थ हो गया। जो काम हकीमों के जोशांदे, वैद्यों की पुड़िया और डॉक्टर की दवाइयाँ न कर सकी थी, वह अंधी की स्नेहमयी सेवा ने पूरा कर दिया। दूसरे दिन से जो है मोहन की जो ये स्थिति है वो अच्छी होने लगी, उसके स्वास्थ्य में सुधार होने लगा और दस पंद्रह दिनों में वह बिल्कुल स्वस्थ हो गया। जो काम हकीमों के नुस्खे, वैद्यों की जो पुड़िया यानी जो दवाइयाँ थी, जो डॉक्टरों की दवाइयाँ जो काम नहीं कर पा रही थी, वो सब काम एक अंधी माँ की स्नेहमयी सेवा ने पूरा कर दिया था। अर्थात उन डॉक्टरों की और उन वैद्यों की दवाइयों से ज़्यादा असर जो है वो माँ के ममता में था। मोहन के पूरी तरह स्वस्थ हो जाने पर अंधी ने विदा मांगी।
सेठ जी ने बहुत कुछ कहा, सुना कि वह उन्हीं के पास रह जाए, परंतु वह सहमत न हुई। विवश होकर विदा करना पड़ा। जब वह चलने लगी तो सेठ जी ने रुपयों की एक थैली उसके हाथों में दे दी। अंधी ने पूछा, इसमें क्या है? मोहन जब पूरी तरह से स्वस्थ हो गया तो से जो अंधी भिखारन थी वो वहाँ से जाने लगती है। जब वो जाने लगती है तो सेठ जी बहुत कोशिश करते हैं, बहुत समझाते हैं कि वह मत जाए, वह उन्हीं के पास रह जाए, परंतु वह अंधी भिखारन जो <clears throat> थी वो बिल्कुल सहमत नहीं होती, बिल्कुल राज़ी नहीं होती और वह जाने के लिए बिल्कुल तत्पर हो जाती है, तैयार हो जाती है। तो सेठ जी भी विवश होकर, मजबूर होकर उसे विदा कर देते हैं और जाते समय उसके हाथ में रुपयों की एक थैली जो है थमा देते हैं। अंधी भिखारन पूछती, इसमें क्या है? सेठ जी ने कहा, इसमें तुम्हारी धरोहर है, तुम्हारे रुपए, मेरा वह अपराध। सेठ जी जो हैं तो जब रुपए को हाथ में पकड़ाते हैं तो अंधी पूछती कि इसमें क्या है, तो सेठ जी कहते हैं इसमें तुम्हारी धरोहर है, तुम्हारे पैसे जो तुमने मेरे पास दिए रखे थे, जमा कराए थे, मेरा वह अपराध। इतना कह, कहता ही कहना ही था कि अंधी ने बात काट कर कहा, यह रुपए तो मैंने तुम्हारे मोहन के लिए ही इकट्ठे किए थे, उसी को दे देना। अंधी सेठ जी अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाते कि तुरंत जो है वो अंधी भिखारन जो है वो तुरंत <clears throat> उनकी बात को काट कर कहती है कि यह रुपए भी तो मैंने तुम्हारे ही मोहन के लिए, तुम्हारे पुत्र के लिए ही तो जमा किए थे, उसी को दे देना। अंधी ने थैली वहीं छोड़ दी और लाठी टेकती हुई चल दी। बाहर निकलकर फिर उसने उस घर की ओर नेत्र उठाए। उसके नेत्रों से अश्रु बह रहे थे, किंतु वह भिखारिन होते हुए भी सेठ जी से महान थी। इस समय सेठ याचक था और वह दाता थी। इतना कहकर अंधी जो है रुपयों की थैली वहीं छोड़ देती है और लाठी के सहारे बाहर निकल आती है। बाहर निकलकर वापस फिर वह पलट कर उस उसके उस मकान की ओर देखती है। उसकी आंखों से जो है आंसू लगातार बह रहे थे। किंतु इस समय वह अंधी भिखारन एक भिखारन होते हुए भी सेठ जी से अधिक महान थी। इस समय सेठ याचक था और वह दाता थी। इस समय सेठ याचक था, याचक का अर्थ होता है मांगने वाला और दाता का अर्थ होता है देने वाला। तो इस समय वह सेठ जिनके पास बहुत अधिक पैसा था, वह इस समय एक याचक था, एक मांगने वाला था, एक भिखारी के समान था। और वह जो अंधी भिखारन जिसके पास कुछ नहीं था, वह एक दाता थी, देने वाली थी। तो बच्चों, यह तो थी आपके पाठ्य पुस्तक से भिखारिन नामक कहानी का कहानी। उम्मीद आशा करती हूँ कि आपको कहानी बहुत ही अधिक पसंद आई होगी। धन्यवाद।